मैं आज के इस अवसर पर आप सबसे इस बारे में अनुरोध करूँगा कि समस्या हमारे पास जगह की कमी का नहीं है, इच्छा शक्ति का है। और केवल हम फलदार वृक्षों पर ही फोकस न करें, हमें छायादार वृक्ष भी लगाने चाहिए, हमें इमारती लकड़ी के वृक्ष भी हमारे लिए उतने ही आवश्यक हैं। हमारे लिए अलग अलग वैरायटी के पुष्पों से आच्छादित होने वाले पौधे भी हम रोपित कर सकते हैं। हम औषधीय पौधों का भी रोपण करके इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा सकते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना नगरीय और ग्रामीण क्षेत्र में जिन लाभार्थियों को प्राप्त हुआ है, उन्हें सहजन का पौधा उपलब्ध करवाने में हम योगदान दे सकते हैं। सहजन के पौधे को आप लगाएँगे, पौधा तो लग जाएगा ही, उसकी टहनी को भी अगर आप प्रयास करेंगे तो उसकी टहनी भी लग जाएगी। हमने जितने भी निराश्रित गोआश्रय स्थल स्थापित किए हैं, इन निराश्रित गोआश्रय स्थलों पर आप पाकड़ का की टहनी लगा दें और उसको तीन चार वर्षों तक गाय या कोई पशु न खाने पाए, इससे बचा लेंगे। आप देखना चार पाँच वर्ष के बाद बहुत अच्छा पेड़ हो जाएगा और इतनी अच्छी छाया देता है कि भीषण गर्मी में भी पाकड़ का पेड़ किसी एसी से कम नहीं है। उसके नीचे आप बैठिए, कहीं गर्मी का अता पता नहीं लगेगा। यानी इतना प्राकृतिक वातावरण आपको उस पेड़ के नीचे स्वतःस्फूर्त भाव के साथ प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। और इसलिए अलग अलग थीम पर आधारित इन पौधों को लगाने की कार्रवाई हम लोग अगर करेंगे, लेकिन साथ साथ उसकी सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था भी कर लेंगे, तो हमारा ये पूरा कार्य अपने आप ही यशस्वी बनता हुआ दिखाई देगा। कार्यक्रम की सफलता के लिए अच्छा होगा हम जन सहभागिता सुनिश्चित करें।